जय हिंद दोस्तों, rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरा आज का video बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस video को आप शेयर भी कर दीजिएगा। दोस्तों, कुछ दिन पहले एक लेटर निकला था गवर्नमेंट की तरफ से कि जितने भी ORs हो गए, JCOs हो गए, उन्हें भी pro-rata pension मिलेगी। दोस्तों, कई पेंशनर्स मेरे से पूछ रहे थे कि सर हम इस pro-rata pension को किस तरीके से क्लेम कर सकते हैं, किस तरीके से हम ले सकते हैं और ये pro-rata pension होता क्या है। दोस्तों, सबसे पहले आपको जानने की जरूरत है कि pro-rata pension है क्या और ये किस तरीके से काम करता है और ये किसे मिलता है और इसे लेने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सबसे पहले दोस्तों हम जानते हैं कि pro-rata pension होता क्या है। दोस्तों, मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझाऊंगा। दोस्तों, सरकार ने यह घोषणा तो कर दी कि pro-rata pension ORs और JCOs को मिलेगी। दोस्तों, इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। आइए दोस्तों मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए दोस्तों मेरे पास दो डिपार्टमेंट है, एक मैं एग्जांपल ले रहा हूं, एक है मेरे पास डिफेंस डिपार्टमेंट और दूसरा है मेरे पास सिविल डिपार्टमेंट ऑटोनोमस बॉडी का। मान लीजिए दोस्तों डिफेंस डिपार्टमेंट में कोई OR JCOs जिसकी क्वालिफाइंग सर्विस 10 या फिर 10 से ऊपर है, दोस्तों ये OR JCO civil department में आगे जाकर शिफ्ट हो जाता है, यानी सिविल डिपार्टमेंट में वो जॉब करता है आगे जाके 20 साल मान लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों होगा क्या, जो भी उसका पुराना क्वालिफाइंग सर्विस है जो उसने पहले करी डिफेंस डिपार्टमेंट में और जो उसने सिविल डिपार्टमेंट में जो जॉब करी, तो दोस्तों जो उसकी पहले की जो क्वालिफाइंग सर्विस है उसका जो पैसा मिलेगा, उसका जो बेनिफिट मिलेगा, that is called pro-rata pension. दोस्तों अब इसमें होता क्या है, मान लीजिए डिफेंस डिपार्टमेंट में कोई OR JCO 10 या 10 से ऊपर करता है क्वालिफाइंग सर्विस जॉब करता है, उसके बाद दोस्तों जो उसका पुराना पैसा है, जो 10 साल का उसका पैसा है या 10 से ऊपर का जो उसका पैसा है डिफेंस डिपार्टमेंट का, दोस्तों डिफेंस डिपार्टमेंट जहां पे वो जॉब कर रहा है वो वाला डिपार्टमेंट सिविल डिपार्टमेंट को उसका पैसा ट्रांसफर कर देता है जो उसका 10 साल का है, जितने साल उसने डिफेंस डिपार्टमेंट में काम किया। दोस्तों जो इसका पैसा है, जो उसका रिटायरमेंट बेनिफिट है, चाहे पेंशन हो, चाहे ग्रेजुएटी हो, चाहे Commutation हो, दोस्तों जो भी पैसा है वो सब कैलकुलेट करके वो सिविल डिपार्टमेंट को भेज देगा। जब कोई OR JCO civil department में आ गया, भले ही उसकी डेजिग्नेशन दूसरी हो, तो दोस्तों जब कोई आदमी, दोस्तों जब कोई OR JCO civil department में किसी दूसरे डेजिग्नेशन से रिटायर होगा तो दोस्तों उसे पूरा पैसा मिलेगा, यानी 10 साल का अलग मिलेगा और दोस्तों जो उसने सिविल डिपार्टमेंट में जॉब करी होगी उसका अलग पैसा मिलेगा रिटायरमेंट होने के बाद। तो दोस्तों जो भी इसका पूरा पैसा है, जो भी उसका अंशदान है, दोस्तों इन सबको हम बोलते हैं pro-rata pension, यानी उसका बकाया कुछ पैसा। दोस्तों अब ये आपको मिलेगा कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। दोस्तों इसका एक फॉर्म होता है pro-rata pension का, वो मैं आपको दिखाता हूं।
दोस्तों ये फॉर्म है, आप देख रहे हैं यहाँ पे calculation of pro rata pensionary benefit in respect of service rendered under defence. दोस्तों ये भी एक कैलकुलेशन के बेस पे काम करता है, ये नहीं है कि Pro-Rata pension एकदम से बना के किसी को दे दी। जो उसने पुरानी क्वालिफाइंग सर्विस करी डिफेंस में, उसके बेस पर एक शीट जाएगी, उसका एक फॉर्म भरा होगा, उसके बेस पे उसकी कैलकुलेशन होगी, तब जाके उसका पैसा पे करेगा दूसरा डिपार्टमेंट, सिविल डिपार्टमेंट। और दोस्तों जो उसका डिफेंस का पैसा है, जितने साल भी उसने करा, वो पैसा जाएगा कहां पे, सिविल डिपार्टमेंट पे। तो दोस्तों बाद में सिविल डिपार्टमेंट जब वो एम्प्लॉय रिटायर होगा तब उसे सिविल डिपार्टमेंट पे करेगा सारा कुछ पैसा। दोस्तों ये फॉर्म भरा जाता है, इसमें एम्प्लॉय नेम आ जाएगा, आईडी आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ। दोस्तों फिर आएगा डेट ऑफ ज्वाइनिंग इन, यानी सबसे पहले जहां वो अपॉइंट हुआ, इनिशियल अपॉइंट हुआ उसका डिफेंस में, उसकी दोस्तों ज्वाइनिंग, उसके बाद रिलीविंग जब वो रिलीव हुआ, फिर आएगा दोस्तों डेट ऑफ ज्वाइनिंग, यानी दूसरी जॉब पर जब वो ज्वाइन किया, यानी सिविल डिपार्टमेंट पे, तो दोस्तों उसकी ज्वाइनिंग यहां पे, फिर क्वालिफाइंग सर्विस, और दोस्तों फिर राउंडेड ऑफ कैलकुलेशन बेस पे उसे राउंड ऑफ किया जाएगा, फिर पे स्केल उसका, फिर लास्ट बेसिक पे ड्रॉन, फिर दोस्तों 10 मंथ की पे विथ इफेक्ट फ्रॉम। दोस्तों फिर यहां पे वो पीरियड लिखा जाएगा कि कब से कब तक उसने कहां क्या सर्विस करी, उसके बाद उसका rate, basic pay, DP, grade pay, total. दोस्तों फिर यहां पे उसका टोटल आएगा, टोटल यहां पे करा जाएगा। फिर दोस्तों फिर यहां पे एवरेज पे निकाला जाएगी, पेंशन निकाली जाएगी, उसके बाद पोर्शन ऑफ Commutation निकाला जाएगा, एज और नेक्स्ट बर्थडे उसके आधार पे उसका Commutation कैलकुलेट होगा एज के अकॉर्डिंग, अमाउंट ऑफ Commutation यहां पे दोस्तों कैलकुलेट होगा, ग्रेजुएटी कैलकुलेट होगी, फिर total amount of Commutation gratuity, दोस्तों ये सब चीज कैलकुलेट होगा। उसके बाद दोस्तों पे होगा ये पैसा जो उसकी पुरानी सर्विस थी। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसीजर है Pro-Rata pension का, इस तरीके से Pro-Rata pension पे होती है। तो दोस्तों ये क्लेम करना पड़ता है एक फॉर्म के रूप में, और जो पुरानी सर्विस है और जो आपने दूसरे डिपार्टमेंट में जॉब करी उस सब मिला के दोस्तों बाद में आपको पैसा दिया जाता है। तो दोस्तों जैसा आपको पता है कि इसका एक रूल भी था कि 10 साल से ऊपर की क्वालिफाइंग सर्विस होनी चाहिए एक डिफेंस डिपार्टमेंट में, तब दोस्तों किसी सिविल डिपार्टमेंट में उसका पैसा पुरानी सर्विस के आधार पे पे किया जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको कुछ चीजें समझाई, I hope कि आप समझ गए होंगे Pro-Rata pension के बारे में। तो दोस्तों अगर इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो दोस्तों आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.